चलिए प्रोविजन फॉर बैड डेट्स हो गया हमारा, एडजस्टेड परचेज भी हो गया हमारा, और आगे चलते हैं, आगे चलते हैं हम बात करेंगे सर गुड्स यूज की। अब sir goods use, goods use का मतलब होता है कि आपने गुड्स को इस्तेमाल कर लिया। गुड्स का मतलब स्टॉक को इस्तेमाल कर लिया। जैसे मेरा काम मान लेते हैं कि अगर मेरा काम फर्नीचर का है तो मैं गुड्स को कैसे कैसे इस्तेमाल कर सकता हूं। एक तो अपने घर के लिए फर्नीचर बना लिया, दैट इज पर्सनल यूज के लिए हो सकता है। दूसरा अपने दुकान के लिए एक मैंने, अ, चेयर बना लिया या टेबल बना लिया कस्टमर के लिए, तो दुकान के लिए यूज हो सकता है, ठीक है। तीसरा, अब मान लेते हैं चैरिटी में दे दिया, मान लेते हैं कहीं पे चैरिटी में वृद्धाश्रम है, वहां पे मैंने बोला कि भैया मैं, अ, जो बुजुर्ग हैं उनके लिए मैं ऐसा करूंगा कि पांच कुर्सी डोनेट करना चाहता हूं ताकि वो अपना बैठे वगैरह, ठीक है, तो वो क्या हो गया, चैरिटी में चला गया। या फिर मैं ऐसा कर सकता हूं कि एक चेयर लीजिए और एक चेयर फ्री लीजिए आप, यानी एज आ मैं फ्री सैंपल दे सकता हूं आपको एडवर्टीजमेंट के पर्पस के लिए, ठीक है। और ये सारी जगह पे हम गुड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जब कभी भी गुड्स का इस्तेमाल होगा तो दो जगह इंपैक्ट आएगा। आप सिंपल से पहले चीजों को समझ लेते हैं फिर देखेंगे। जैसे देखो, अब मान लेते हैं मेरी मिठाई की दुकान है और ये रहा मेरे पास और इसके अंदर खूब सारे रसगुल्ले हैं, ठीक है, गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, दस ही है मान लेते हैं, ठीक है, इसको छोटा कर देते हैं ना, ठीक है, दस रसगुल्ले हैं, ठीक है। अब भैया दस में से एक रसगुल्ला मैंने, ये दस मैं खरीद के लाया था, मेरा, अ, मिठाई की दुकान है तो ये बनाया था मैंने, तो बनाया था तो यानी परचेज, इसका मतलब मेरा गुड्स है। अगर मैं आपसे गुड्स की बात करूं तो कितने रसगुल्ले हैं मेरे गुड्स के अंदर, दस है। अब एक इसमें से मैंने खुद खा लिया, यूज कर लिया, मैंने खुद खा लिया पर्सनल, तो अब मेरे रसगुल्ले कितने बचे, नौ। तो मैं बोलूंगा मेरा परचेज पहले दस रसगुल्ले थे मेरे पास परचेज, अब मेरे पास रसगुल्ले कितने बचेंगे, नौ बचेंगे। बड़ी सीधी सी बात है, यानी मेरा कम हो गया परचेज, देख रहे हो। और जब ड्राइंग करेंगे तो इंपैक्ट कैपिटल पे आएगा, क्योंकि भाई तुमने बिजनेस में एक कैपिटल लगाते हो, तो दूसरा इंपैक्ट कहाँ आएगा, कैपिटल। कैपिटल क्या हो जाएगा, माइनस। तो दो इंपैक्ट बस सोचो, मैंने अगर यूज करा, एक तो परचेज घट गया मेरा और एक मेरा क्या हुआ, कैपिटल माइनस। दूसरा हम बात करते हैं, एक रसगुल्ला मैंने, कोई आया मेरे दुकान में बैगर, मैंने उसको दे दिया, जा तू खा ले, तो यानी चैरिटी दे दिया एक तरीके से।
तो दो रसगुल्ले निकल गए, अब बचे कितने? आठ। फिर परचेज कम हो गया, एक तो परचेज कम हो ही रहा है, दूसरा क्या है, चैरिटी में दिया तो मेरे लिए दुकानदारी का खर्चा है ये, तो ये कहाँ चले जाएगा? एक्सपेंस, दैट इज कहाँ चले जाएगा? पी एंड एल के डेबिट साइड में। समझ में आ रहा है? एक रसगुल्ला एक कस्टमर आया, उसको मैंने फ्री में दे दिया, एक बार तुम खा के देखो तब लेना, एज अ फ्री सैंपल। अब मेरे रसगुल्ले फिर कम हो गए, अब कितने बचे? सात। दूसरा फ्री सैंपल दिया तो मेरा खर्चा ही है, तो ये भी कहाँ चला जाएगा? पी एंड एल के डेबिट में। तो आप देख रहे होगे कि अगर हम कभी भी गुड्स का यूज करेंगे तो हमारा जो है परचेज हर बार क्या हो रहा है, कम हो रहा था, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है। तो इसी के ऊपर मैंने ये एडजस्टमेंट जो है कहीं भी पूछा जाता है कि गुड्स यूज के लिए, तो दो तीन पॉइंट्स हैं जो कि मैंने पहले से लिखा है, और इसका लिखने का बस एक ही पर्पस है कि आपको जल्दी से समझ में आ जाए और जल्दी काम कर पाए। पर्सनल यूज होगा तो ड्राइंग होगा, अगर ट्रायल बैलेंस में दे रखा है तो लेस फ्रॉम डायरेक्ट कैपिटल करना है, लेकिन अगर एडजस्टमेंट में दे रखा है तो एक तो लेस परचेज से करिएगा और एक लेस किससे करिएगा, कैपिटल से, ठीक है ना। अब कई बार ऐसे दे रखा होता है कि जैसे रसगुल्ले की मैंने बात करी, मैंने दो रुपए का रसगुल्ला लाया था और मैं पांच रुपए का बेचता था, तो सेलिंग प्राइस कितना है उसका, पांच रुपए, और कित-, कितने का लाया था मैं खुद, दो रुपए का। तो अब भैया दो दो प्राइस है, आप कैपिटल से क्या माइनस करें और परचेज से क्या माइनस करें। तो जब कभी भी आपको देता है मार्केट प्राइस और कॉस्ट प्राइस, तो हमेशा हम कौन सा लेते हैं, कॉस्ट प्राइस। लेकिन ना हमारे दिमाग में एक कॉन्सेप्ट होता है स्टॉक वाले में, अगर आपको याद हो तो मैंने बोला था विच एवर इज लोअर, सिर्फ वो स्टॉक वाले में ही चलता है कॉन्सेप्ट, और दुनिया में कहीं भी आ जाए हमेशा कौन सा प्राइस लोगे आप, कॉस्ट प्राइस लोगे, ठीक है। ये वाला ड्राइंग वाला समझ में आ गया आपको। अगला पॉइंट चलते हैं हम फ्री डिस्ट्रीब्यूशन। फ्री डिस्ट्रीब्यूशन मतलब बांट दिया फ्री में भाई, जिसको हम एडवर्टीजमेंट के पर्पस के लिए यूज करते हैं। अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो प्रॉफिट एंड लॉस के खर्चा, ये तो फ्री सैंपल। अगर एडजस्टमेंट में गिवन है तो एक तो लेस फ्रॉम परचेज, समझ में आ रहा है परचेज क्यों कम हो रहा है, दूसरा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में। और कौन सा लेंगे इसमें भी हम, हर जगह पे कॉस्ट प्राइस लिया जाएगा, ठीक है। अब चैरिटी में दे दिया हमने, तो चैरिटी में गिवन होगा, अगर ट्रायल बैलेंस में तो कहाँ दिखा देंगे, डेबिट में। एडजस्टमेंट में होगा तो कहाँ चले जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, और लेस फ्रॉम परचेज हो जाएगा, लेस फ्रॉम परचेज हो जाएगा, ठीक है ना, less from purchase. Loss by fire के ऊपर मैं अलग से लूंगा क्योंकि ना इसके अंदर इंश्योरेंस क्लेम भी आ जाता है, इसमें इंश्योरेंस तो हाँ मैं एग्जाम्पल सारे दिखा दूंगा जी और सारी चीजें मैं बता दूंगा, टेंशन मत लो। मेरा अभी सिर्फ आप कॉन्सेप्ट पर फोकस करो, मैं पूरा पीडीएफ दूंगा आपको, आप आराम से नोट करना, क्योंकि मेरा पर्पस है मैं ज्यादा से ज्यादा खत्म कराऊं, ठीक है ना।
तो दूसरा मैंने लॉस बाय फायर भी हमारा गुड्स यूज हो सकता है, और लॉस बाय फायर का अलग से होता है, इंश्योरेंस क्लेम मिला नहीं मिला कुछ इस तरीके से, तो इसको मैंने बाद में अलग से ही कराना है। तो पहले गुड्स यूज में ये देखो जो मैंने तीन चीजें बताई ये क्लियर है आपको, ठीक है। तो जब भी एडजस्टमेंट होगा तो आपको इस तरीके से ट्रीटमेंट करना पड़ेगा, ठीक है।